नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीची दोस्तु उपस्थित हूँ आप सभी के लिए आज खीरा के फायदे ले करके जी हाँ खीरा खाने के फायदे बालों एवं तवाचा की देख भाल के लिए खीरे का प्रयोग खीरे में सिलिकोन एवं सलफर बालों की ग्रोथ में मदद करते हैं जो की खीरे में उपस्थित होते हैं अच्छे परिणाम के लिए आप चाहें तो खीरे के जूस को गाजर एवं पालक के जूस के साथ भी मिला कर ले सकते हैं फेस मास्क में शामिल खीरे के रस तवचा में कसाव लाता है इसके अलावा खीरा तवचा को सन बर्न से भी बचाता है खीरे में मौझूद एसकोरबिक एसीड एवम कैफीन एसीड पानी की कमी जिसके कारण आखों के नीचे सूजन आने लगती है इसको कम करता है शरीर को जल मिश्रित रखने में मदद करता है खीरा खीरे में 95% पानी रहता है इसलिए यह शरीर से विशाक्त और अवांचित पदार्थों को निकालने में मदद करता है जिससे कि शरीर को स्वस्थ और जल मिश्रित रखने में मदद मिलती है पाचन के लिए भी बेहत फायदेमंद होता है खीरा खीरे के छिलके में ऐसे फाइवर मौजूद होते हैं जो घुलते नहीं है यह फाइवर पीट के लिए संजिवनी बुटी की तरह काम करता है कबजी की परिशानी को दूर करने में भी यह कारगर है खीरे के छिलके से पीट अच्छी तरह से साफ हो जाता है यह हैंग ओवर को कम करने में मदद करता है शराब पीने के बहुत सारे दुष परिणाम होते हैं उनमें अगले दिन का हैंग ओवर बहुत ही कश्ट देने वाला होता है इससे बचने के लिए आप रात को सोने से पहले खीरा खा कर सोएं क्योंकि खीरे में जो विटामिन B, शुगर और इलेक्ट्रोलाइट होते हैं वे हैंग ओवर को कम करने में बहुत ही मदद गार होते हैं इसके अलावा अगर आप अपने वजन को कम करना चाहते हैं तो भी खीरे का प्रयोग बेहदलावकारी होता है अगर आप अपना वजन कम करना चाहा रहे हैं तो आज से खीरे के छिलके को अपने डाइट में हिस्सा बना लीजिए वैसे तो खीरा भी वजन कम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है लेकिन चिलके के साथ इसका सेवन करना और भी अधिक फायदे मंद होता है क्योंकि पेट में जब फायवर जाता है तो पेट साफ रहता है और पाचन क्रिया हमारी दुरुस्त रहती है जिसकी वज़़से हमारा पूरा सिस्टम सही रहता है हम एक्स्ट्रा फैट से भी बच जाते हैं कैंसर से भी बचाने में बेहद कारगर होता है खीरा खीरा में साइको इसोल, एनरी क्रिशनोल, लेरी क्रिशनोल और पाइनोरिशनोल तत्व होते हैं ये तत्व सभी तरह के कैंसर जिनमें अस्तन कैंसर भी शामिल है इस सब के रोप थाम में कारगर है खीरा, मुह में अगर आपके बद्बू आती है तो उसको भी तूर करता है खीरा, अगर मुह में बद्बू आ रही है तो कुछ मिन्टों के लिए मुह में खीरे का टुकडा रख लें, क्योंकि यह जवानों को मार कर धीरे धीरे बद्बू निकालना कम कर देता है आयरुवीद के अनुसार पीट में गर्मी होने के कारण मुह से बद्बू निकलता है खीरा पीट को शितलता प्रदान करने में मदद करता है जिसकी वज़ा से बद्बू आनी रुक जाती है इसके अलावा औरतों को मासिक धर्म में अगर प्रोब्लिम होती है वो दही में खीरे को कस कर उसमें पुदीना काला नमक, काली मिर्च, जीरा और हिंग डाल कर रायता बना कर खाएं इससे उन्हें काफी हराम मिलेगा इसके अलावा विटामिन का अच्छा श्रोथ है खीरा खीरे के चिलके में विटामिन के परहप्त मात्रा मिलती है ये विटामिन प्रोटीन को एक्टिव करने का काम करता है जिसकी वज़ा से कोशिकाओं के विकास में मदद मिलती है साथ ही इससे ब्लड क्लाइंटिंग की समस्या भी पनपने नहीं पाती है आँखों के लिए बेहद कारगर है खीरे का प्रियोग छिलके समेत खीरा खाने से आँखों के रोशनी अच्छी रहती है इसके छिलके में बीटा के रोटीन होता है जिससे आँखों के रोशनी अच्छी होती है इसके आलावा मसूनों को स्वस्त बनाता है खीरा खीरा खाने से मसूनों की बिमारी कम होती है खीरे के एक टुकड़े को जीब से मुह के उपर स्किन के लिए बेहदकारगर होता है, खीरे का प्रियोग, टैनिंग और सन बर्न में भी खीरे के छिलके का इस्तेमाल फायदे मन्सावित होता है, इससे तुचा का रूखापन भी कम होता है और मौस्चराइजर बना रहता है, खीरा काटने के बाद आप उसके छिलके को हलके ह प्रवाइब लगा सकती हैं कई लोग इसके छिलके को सुखा कर पीस लेते हैं और उसमें गुलाब जल की कुछ एक बुंदे मिला करके फेस पैक तयार करते हैं और इसे फेस पर इस्तेमाल करते हैं यह भी एक बेहद ही कारगर विधी है जिसके सहारे आप अपनी स्कीन को बेह अच्छी शोध जानकारी महत्तोपूर्ण जोकी हो आपके लिए लेकर के तब तक के लिए